तो कैसे हैं आप से वुमीद करते हैं सब ठीक होंगे दोस्तों अभी मैं 14 किलोमेटर की दूरी तैक करके अभी पहुंच गया हूँ अमाय डेम घुमने के लिए और अभी मैं जेस्ट खाड़ा हूँ यहाँ पे एक मंदीर है पंचिबुखी मंदीर तो चलिए भी हम लोग चल और यहीं पे सामने है अमाय डेम आप देख सकते हैं उधर भी चलेंगे वहले हम लोग यहाँ पे चलेंगे मंदीर में तो आप देख सकते हैं यहाँ सा है परवेश्ट दवार चलिए हम लोग अंदर चलते हैं सुगाई जभी मैं आपको बैक केमरा से दिखाने की कोशिश करूँगा अभी हम लोग मंदीर के अंदर पहुच गए हैं आप देख सकते हैं और यह रहा बहुत बड़ा सा पंच मुखी मंदीर तो चलिए एक बार यहाँ कभी हम आपको 360 डिग्री में रोटेट करके दिखा आना चाहेंगे सुगाई आप देख सकते हैं यह रहा पंच मुखी मंदीर और यहां से है परवेश द्वार तो चलिए फाइनली चलते हैं अंदर सुगाई जभी आप देख सकते हैं हम लोग मंदीर के अंदर आ चुके हैं और आप देख सकते हैं यही है पंच मुखी मंदीर पंच मुखी हनुमान मंदीर और यह जो मंदीर है अमवार डेम के जश्ट अपोजिट में है अगर आप कभी यहाँ पर गूमने आना चाहते हैं तो बिलकुल आ सकते हैं तो चलिए एक बार हम 360 डिग्री में यहाँ का पूरा भीव दिखाना चाहेंगे इस मंदिर का अभी हम लोग बाहर की तरफ चल बहें हैं और जो कुछ भी यहाँ पर रिकोर्ड करना था बलोग बनाना था तो सारा कुछ मेले कर लिया है और अभी मैं आपको बाहर की तरफ जा करके 360 डिग्री में पूरा रोटेट करके दिखाऊंगा और मेरे साथ में हाँ अमरनाथ जी तो यहां का भीव कैसा लगा आपको मंदिर मतलब आप भूमे तो कैसा लगा बन्या